मधुस्दनपूर ओपी छितर के गनौरा बादलपूर में पुलीज दौला वाहन चेकिंग दौरान पुलीज और मोटर सैकिल चालक के वाहन चलाने की नियमों का पालन नहीं करने वा जुर्माने की रासी को लेकर कहा सुनी हो गई जिसको लेकर वहां काफी हंगामा भी हुआ इस दौलान वहान चालक ने मधुसुदनपूर पुलीस पर बेवजा पिटाई करने का आरोब भी लगाया है इस बाबत वहान चालक की पिता पंकच कुमार ने बताया कि उसका पुत्र बिना हैलमेट के बाइक से आ रहा था तभी मौके पर वहान जाच कर रही मधुसुदनपूर ओपी पुलीस ने उसे बिना हैलमेट वहान चलाने को लेकर रोक कर जुर्माना दने की बाद कही फिर उक्तियूबक ने जुर्माना भी दिया लेकिन पुलीस द्वरा उसके पुत्र की जबरन पिटाई कर दी गई लेकिन उसने पुलीस द्वरा जबरन मार पीट करने पर उसका बिरोध करना सुरू कर दिया तक पस्चात वहां मौजूद अस्थान ये लोगों द्वरा भी इस बात का बिरोध किया जाने लगा वही सूचना पर पहुँचे ओपी प्रभारी ने लोगों को काफी समझाने बुझाने का प्रयास किया लेकिन लोगों की भीड धीरे धीरे जुटती गई और हंगामा बढ़ने लगा यहां देख ओपी प्रभारी ने अतरिक्त पुलीस बल भी बुला लिया इसके बाद आसपास खड़े कई निर्दोस लोगों को भी पुलीस ने बेरहमी से पीटना सुरू कर दिया वही सारे मामले का विडियो बना रहे कि युबक के साथ पी पुलीस कर्मियों ने दुर्बेभार किया काई ऐसे करता है लेडियो लड़की पहाँ काई उठाया फाइन नया है हिल्वन तो फाइन लेगा मारेगा काई अंकाई तब यत खराब था ये फ़ल आने के लिए उसके पहले आप चोड़े थे पैर भी जोड़े थे अंकल छोड़ दीजे बच्चा आपके भर में भी पर तक चलेगा ये केस लेकिन हम केस करेंगे फाइन बांदेंगे ज्यादा लेने के लिए पैसा है सिर्फ हेल्मेट का सिर्फ फाइन लेना है तो वो लोग वो गाड़ी का सारा ची अप्टूडेट है गाड़ी का फाइन भी दे दिये चलान भी हम लोग ले उसके बाद सिसी में जो है उलोग पूरा टिंसन अगे लिया आपवन जाद मेरा वीडियो करें किया हुआ जो है मैं मोवल चिन लिया इस कारवाई में पूलीस ने 27 ड्रम में चववन सो लीटर डीजल के साथ साथ ऑईल इंडिया का एक टैंकर भी जब्त किया है बताया जा रहा है कि उक्त टैंकर बरौनी रिफाइनरी से मुगेर के लिए चला था पूलीस दोरा किये गए इस बड़ी कारवाई में मिली सफल ताकि जानकारी सोमबार को बेपूर थाने में आयोजित प्रेस वारता में स्पी सुसांत कुमार सरोजन दी स्पी ने बताया कि इस कारवाई में टैंकर का चालक बेगुसराय के कारी चक्का धरमेंद्र चौधरी समेत टैंकर से तेल निकाल रहे नरायनपूर मतुरापूर का खंतरिया दव एवं खगडिया के गोगरी का रहने वाला मुहमद इमरान को गिरपतार किया गया है जबकि मुहमद सोहेल मौके से भागने में सफल रहा एसपी ने बताया कि सोहेल तिलकटी करने के इस खेल का पुराना सातिर है दो बर्स पूरू इस मामले में वो जेल भी जा चुका है वही गिरपतार आरोपिय से पूछताच में कई और नाम सामने आये हैं रवी बार की रात मिली सटीक सूचना पर इस कारवाई को सफलता पूरूबक अंजाम दिया गया बहपूर थाना धच राजकुमार सिंग के बयान पर प्रात मिकी दर्ज की गई जिसमें कुल पांच को नामजद आरोपित किया गया है एसपी ने इस कारवाई को बड़ी उपलबधी बताते हुए बहपूर थाना धच राजकुमार सिंग वह जंडापूर ओपी प्रभारी भुपिंद्र कुमार के दोरा किये गए कारे को उस्सराहा एसपी ने कहा कि तिलकटी गिरहों पर उनकी काफी पहले से नजर बनी हुई थी और यह जो है आज से लगवग है तो फंद्रा जिन पहले हमें इंफॉर्मेशन दिया गया था कि लाने जगह पे तेलकटी होता है और वो जो अपराधी है यह पुरे हिलाका में आपकर करने कि अपर पुर्सेला से लेकर के देवोसराय तक जोई पर टोल पॉंग है उस्रु प्रवारे वीपूर की जंकारी दी गए थी तो इनके दर अकल बताया गया कि जो सब्सक्राइब कर गया कि जो सब्सक्राइब करते हैं इसमों ड्यावर की सवाहिता मती है तो ड्यावर गरतारी हुई है इसके अलावा और दो तीन से लेकर गर्मंदर चोदरी पिसर दीपक चोदरी शाकिर कारी चक थाना मुफसित जिलादे में सब्सक्राइब के बाड़ी नाकी पंचायत में अस्थानिय जनपतनीधियों की मदद से विकास योजनाव में धानली का रोप ग्रामिन लगा रहे ह बड़ी नाकी पंचायत के चकमजा के ग्रामिनों ने अस्थानिय मुखिया अमीरन खातून के पती और मुखिया परतनीधि मुहमद मुस्तिकीम और वाड़ पारसद मुहमद सरीप के द्वारा परधान मंतरी आवास योजना के द्वारा बनाए गए गरीबों के आसियाने के लिए परती परिवार 15,000 रुपिये लेने की बात बता रहे हैं कई लाभुकों ने बताया कि सरकार के दौरा मकान बनाने के लिए पर्थम किस्त 40,000 रुपिये दिया जाता है पर्थम किस्त के दौरान ही मुखिया के परतनीधि और दलालों के दौरा 15,000 रुपिये परती थे सब्सक्राइब करें तो अच्छान को लिए पाँचिज के लिए पैसा मिला था किसली पैसा देए ऑद लेली आथ से अपने या चीज के लिए मिला था पैसा एक इस तमिला है घर बना लग लिए और दूसरा किस्ते ने कि प्वान थे सबस् 나중에 क Hunting अजें नेंसार जा घ्ट किना धा किया नहीं मिला धदन last क्षक्षा लिला अपसा कर इंद पार में फीDasना ड्लिया नहीं फिल्टि भीसा तर दूकिस्ट में लिल हैं ठीजिड़ने कि वह मैं अनुक्षण कितना हैं पेशा लिला इसे felेणिें। बाद बला कोन लिया पैसा है वा रद आशा इपना 15 रुप्या यह 15 राजार पैसा लिया क्या बुला का है लिया कि आमराध देया पैसा मां खट लिया गुरले ओ दिया असी दास वता आदमी के नो करेगा सब रहां दिया पोनी भट लाचे मोटी बहुत परिसों नी वरलई प अच्छे बात कल जे तुरा मुख्याजी उठाएक लेगेल चलाओं की बोल लखोन बोल लखोन के कान जूट बड़ी जोगी इना जिना को काम मना पैसा ने ले चाहिए का है की काल लखोन के पैसा नहीं हम्रा तुरा कोई ले मिद देनी है यह बोल लखोन अच्छे नहीं का यह 35 जार रासी आया एकांट में उसके बाद 20 जार परापत हुआ 15 जार दलाल ले लिया सर दलाल अमिरन खातुन पती मुस्तकी मुख्या उसके बाद हम बहुत बार गये गुहार लगाए कि कि किसी तरह कम कर दो बाबु भया पैर पकड़े लिकिन कोई सुन माकाजला के कटोरिया थाना में दर्ज डकैती कांड के फरार अभियुक्त के घर कटोरिया थाने में पदस्थापित अवर निरचक रंजीत कुमार रंजीत ने अमरपूर थाने में पदस्थापित सहायक अवर निरचक अनील कुमार के सयोग से कुरकी जपती किया मौके पर कटोरिया थाना के अवर निरचक रंजीत कुमार रंजीत ने बताया कि सन 2015 में अमरपूर थाना चितर के पूरन चक गाउनिवासी बिनो दियादब का पुत्र सावन कुमार के खिलाब कटोरिया थाने में डकैती मामले को लेकर प्राथमी की दर्श की गई थी मामले में यूबक फरार चल रहा था नियायले से कुर्की वारंट निर्गत होते ही अमरपूर पुलीस के सही होक से आरोपित के घर कुर्की किया गया वहीं भारी संख्या में पुलीस बलों को देखते ही ग्रामिनों की भीवल आरोपित यूबक के घर के समीप एकत्रित हो गई आरोपित यूबक की पतनी बार बार पुलीस कर्मियों के पैरो पर गिर कर कुर्की की कारवाई रोकने की गुहार लगाती रही कटोरिया पुलीस ने बताया कि नियायले के दोरा कुर्की वारलन निर्गत किया गया है इसमें हम लोग कुछ नहीं कर सकते आरोपित के घर का चौकी दर्वाजा बरतन आदे उठा कर पुलीस अपने साथ लेकर चली गई साथ ही पुलीस कर्मियों ने फरार युवक के परिजनों को अविलंब आरोपित को सरेंडर कराने का निर्देश दिया भागलपूर के घंटा घरिश्तित साई मंदिर से भगवान साई नात की भववे सोभायात्रा निकाली गई साई देब को पालकी में रखकर पूरे सहर के लिए पालकी यात्रा निकाली गई गाजे बाजे और जिवन्त जहाकी के साथ निकाली गई सोभायात्रा पूरे नगर का परिभ्रमन कर वापस साई मंदिर पहुचा इस दोरान स्रधालू साई नाम का जाप करते हुए पालकी यात्रा भागलपूर घंटागर चौक से होते हुए इस टेशन चौक पहुँची जहां से कोतवाली होते हुए वापस मंदिर परिसर पहुँच कर संपन हुआ इस दोरान जगा जगा साई के भक्तों ने पुष्प बरसा कर पालकी का स्वागत किया मंदिर के पुजारी पंडित तिनसेखर महराज ने कहा कि बैस्विक महामारी कोरोना के करन हम लोग इस बार बहुत भव्वे सोबायातर नहीं निकाले हैं लेकिन पूजा अर्चना अभी से काफी उत्साहपूर्ण महोल में भक्तों के द्वारा संपादित किया गया बार का पानी लगातार खत्म होने को है लेकिन नाथनगर दियरा इलाके में लोगों के घरों में अब भी घुटने भर पानी की चड़ जमा है मिली जानकारी के मुताबिक प्रसासन ने सिविर में बीते चार दिनों से खाना पिना बंद कर दिया है जिससे लोगों को काफी परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है महासे डियोडी परिसर में रह रहे देव की मंडल सवीता देवी दिलीप मंडल समेथ कई बाल प्रीतों ने कहा कि बाल में तो सब कुछ खत्म हो गया है अनाज सब भी बरबाद हो गया है अभी घर कैसे जाए घर में कीचड़ है जैसे तैसे कर यहां राद गुजारने को बूल है